नमस्ते दोस्तों। वाइटल मेजरमेंट्स और वाइटल पैरामीटर्स को मेजर करना मतलब अपनी नब्ज, अपना blood pressure, अपना टेम्परेचर, अपना वजन, अपनी सांस लेने की रेट को मेजर करना एक एसेंशियल पार्ट होता है किसी भी व्यक्ति के असेसमेंट का। सो, जब आप हॉस्पिटल में जाते हैं या क्लिनिक में जाते हैं तो जो भी नर्स या डॉक्टर आपको अटेंड कर रहे होते हैं तो इन सब बातों पे ध्यान देते हैं, जिससे मोटे तौर पे उन्हें वैसे ही पता चल जाता है कि मरीज बहुत बीमार तो नहीं है। सो विद इन फाइव सेकेंड्स अगर इन चीज़ों को मोटे तौर पे कोई एक्सपीरियंस डॉक्टर या नर्स देखे तो वो बता सकते हैं कि ये मरीज़ थोड़ा सीरियस है। पर क्या आपको पता है यही वाइटल पैरामीटर्स आप घर पर नाप सकते हैं और घर पर नापते हुए आप अपने आप बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को घर बैठे सॉल्व कर सकते हैं। और तो और अगर आपने ये जो तीन डिवाइसेस आपके लिए हम बता रहे हैं आज, अगर ये तीन डिवाइसेस आपने अपने पास रखे तो उसके चलते 50% चांसेस आपके घर पे अचानक मौत होने के कम हो सकते हैं। If you are interested in that topic please go ahead and listen to this fully. जैसा आप शायद जानते हो, मैं डॉक्टर महेश वाधवानी हूँ। I am cardiothoracic and vascular surgeon practising in Gurgaon. मेरी एक साइट है called as W W W dot cardiac second opinion dot com. इस साइट पर हम सेकंड ओपिनियन देते हैं फॉर अ प्रोसीजर जो किसी भी और डॉक्टर ने एडवाइस दिया हो। अब वो प्रोसीजर चाहे एंजियोग्राफी हो, स्टेंटिंग हो, बाईपास हो, वाल्व का रिपेयर हो, वाल्व की सर्जरी हो या बच्चों के दिल की सर्जरी हो, कोई भी मेजर ऑपरेशन कराने से पहले एक सेकंड ओपिनियन लेना हम हमेशा रिकमेंड करते हैं। And not just us, American Heart Association, European Cardiological Society also says to take a second opinion is most important part before any procedure. So ये तीन क्या Medical Devices हैं जो मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा। सो, मैं इतना तो मानता हूं कि थर्मोमीटर आप सब लोग घर पे रखते हो, उसको मैं इसमें नहीं डाल रहा हूं क्योंकि थर्मोमीटर ऐसी चीज़ है जो कि हर घर में होती है और बुखार नापना आपको वैसे भी आना चाहिए, उसका बहुत ज़्यादा और रोल होता नहीं है। तो ये जो तीन डिवाइसेस अगर आपके घर में और नहीं हैं तो लाने के लिए सबसे ज़रूरी है एक weighing scale, एक वजन नापने की मशीन। एंड वैसी ही स्मार्ट वेइंग स्केल्स भी होती हैं आजकल जो कि सीधे सीधे ब्लूटूथ से आपके फ़ोन पे कनेक्टेड होती हैं। They are digital machines with Bluetooth capabilities. But knowing your weight is important. अब वेट आपको कब देखना चाहिए? टिपिकली वी से कि मॉर्निंग में जब आप फ्रेश होके आए, नहा के आए, नहाने के बाद आके before really wearing the clothes, so bathroom के अंदर ही अगर वेइंग मशीन हो तो it is very very useful because daily आप उसी समय पे आप नापते हो तो उसमें खाने पीने से संबंधित, यूरिन करने से और पॉटी करने से संबंधित सारे उसके जो भी वेरिएशंस हैं वो हट जाते हैं।
So first device to know is a weighing scale. अब अगर वजन आपका दो चार पाँच किलो बढ़ने घटने लगा है रेगुलरली, सो यू नो कि ये मेरा नॉर्मल फ्लक्चुएशंस है और ओवर टाइम यू लर्न कि चलता है। But when you start pushing the boundary और आपको रियलाइज़ नहीं होता, लाइक like अगर आप देखना चाहें तो मेरा एक साल पहले का वीडियो देखिएगा, उस समय मुझे रियलाइज़ नहीं हुआ था कि I have reach the peak of my weight category. मुझे मशीन नहीं होती तो वो मुझे पता भी नहीं चलता। तो that gave me alarm कि no Mahesh, you are getting at the top most part, part of your boundary, and then I brought myself back from there. Knowing your numbers is important. दूसरा ऐसा important number is a pulse oximeter. अब pulse oximeter तो कोविड के समय पे शायद सबने खरीदा होगा और आज वापस जाके कहीं ना कहीं कोने में पड़ा होगा बिना बैटरी के अधिकतर घरों में। Having a pulse oximeter is important. मुझे pulse oximeter का यूज़ सबसे ज़्यादा किस चीज़ में लगता है, वो ये है कि अगर कोई व्यक्ति pulse oximeter से अपनी रेस्टिंग हार्ट रेट monitor करे और वो रेस्टिंग हार्ट रेट हमेशा 80 के नीचे आए तो मोटे तौर पर सब बढ़िया है, चलता है। अब अगर रेस्टिंग हार्ट रेट ही 80 के ऊपर जाने लगे तो anyway you should worry and exercise. अगर आप एक्सरसाइज करके अपनी रेस्टिंग हार्ट रेट कम कर सकते हो तो बहुत अच्छा है। अब रेस्टिंग हार्ट रेट के अलावा what is important is the dynamic measurement of the heart rate. जब आप सीढ़ी चढ़ रहे हो, दौड़ रहे हो, खेल रहे हो, उस समय हार्ट रेट मैक्सिमम कितनी जाती है। अब ये जो मैक्सिमम जाने वाली हार्ट की रेट है वो हर उम्र के हिसाब से अलग-अलग होती है, बट इन जनरल मोटे तौर पे जो फॉर्मूला है कि 220 माइनस योर एज। अब अगर मैं 47 इयर्स का हूँ तो 220 माइनस 47 में इट इज़ रफली अराउंड 173 आ जाता है। So 173 is the maximum heart rate I should ever achieve. But उसमें भी अगर हम एक रूटीन नॉर्मल एक्सरसाइज कर रहे हैं तो 70 to 80% of the normal upper limit is fine. So मेरी हार्ट रेट अगर मेरी रूटीन एक्सरसाइज में 150 टच करती है, 145 टच करती है, तो I am very comfortable with that. And on the day when I want to push कि भाई मुझे और बहुत इंटेंस एक्सरसाइज करना है, तो I can go up to 100%। That means 173 is my maximum cut off. ये चीज़ एक pulse oximeter ही आपको अच्छे से बता सकता है, या फिर बहुत ही हाई ग्रेड की वेइंग मशीन और सॉरी एक्सरसाइज मशीन बता सकती है। But being aware of it कि मेरी हार्ट रेट की रेंज फिजियोलॉजिकली क्या है, make sense during rest and during activity. पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी मशीन जो कि आपके घर में होनी ही चाहिए, हर घर में होनी चाहिए, is a BP apparatus. Blood pressure apparatus उस ज़माने में था जब हम स्टूडेंट्स थे तो नापना बहुत मुश्किल होता था। जब आप बीपी नापो तो उसके लिए एक्चुअली डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती थी, नर्स की ज़रूरत पड़ती थी, शांत कमरे की ज़रूरत पड़ती थी। बट अगर आप देखें आज के ज़माने में तो अधिकतर क्लिनिक, नर्सिंग होम में इतनी शोर, इतनी भीड़ होती है कि वहाँ बैठे हुए एक नर्स या डॉक्टर को रियली कितना कान में सुनाई देता होगा blood pressure machine, I really don't know.
So that's where automated BP machines are very very important, particularly from brands which are very reputed brands. अगर हम चार अलग-अलग ह्यूमन से blood pressure चेक करवाएं वर्सेस मशीन से चार बार अलग-अलग प्रेशर चेक करें तो मशीन का एरर कम आता है, बिकॉज चार अलग-अलग डॉक्टर्स या नर्सेस की सुनने की कैपेसिटी अलग-अलग होती है। इसीलिए having a automated BP machine is important. Blood pressure variation सुबह से शाम तक होते हैं, इसीलिए ज़रूरी है कि आप blood pressure जब नापें तो सुबह उठने के एक घंटे बाद या रात को सोने के एक घंटे पहले देखें। ऐसा देखते से, ऐसा देखते रहने से आपको जो बीपी का एक कंसिस्टेंट वैल्यू मिलती है कि भाई डेली उसी समय पे देखा तो वेरिएशंस बहुत कम होते हैं and more और less you will know the trend. अधिकतर लोगों का बीपी 130/80 से नीचे होना चाहिए जहां तक हो सके, बट अगर 140 तक भी गया है तो usually we do not give medicine and recommendation यही होती है कि 140 बाय 90, ऊपर की वैल्यू 140 और नीचे की वैल्यू 90 वाले पेशेंट्स में भी रिकमेंडेशन ये रहती है कि आप थोड़ा वजन कम कीजिए, नमक कम खाइए, उससे उम्मीद होती है कि बीपी बेटर कंट्रोल में आ जाएगा। जब बेटर कंट्रोल नहीं आए 3 से 6 महीने बाद भी, तो उस केस में फिर दवाइयाँ शुरू करनी होती हैं। किसी भी व्यक्ति का बीपी अगर 150 से ज़्यादा रेगुलरली रह रहा है तो फिर पहले दवाई शुरू करना होता है, बिकॉज 150 से ज़्यादा बीपी आप लंबे समय तक नहीं रखना चाहते। अगर 150 के ऊपर रेगुलरली रह रहा है तो पहले दवाई शुरू कीजिए, फिर वो लाइफस्टाइल स्टेप्स जो कि मेरे पहले वाले वीडियो में मैंने कही हुई है कि ये 10 स्टेप्स करने से आपका बीपी कम होगा, वो कीजिए 3 से 6 महीने एंड फिर दवाई छोड़ के देखिए। अगर आपके इफेक्ट्स अच्छे से आ गए आपके नॉन इन्वेजिव मेथड से तो बीपी की दवाई छूट भी सकती है। आइए अब देखते हैं कि बीपी कैसे चेक करते हैं। सो, जब ये बीपी का कफ पहनेंगे तो इसको कफ पहनने में सबसे ज़्यादा चीज़ है कि इन लोगों ने इतना इजी बनाया हुआ है कि एक सिंगल पर्सन अकेले बैठे-बैठे भी ये बीपी चेक कर सकता है। It is essential part of modern management कि अकेले भी आप देख पाओ बीपी। इसमें जब आप कफ बांधेंगे तो ध्यान दो बातों का रखना है। एक कि ये कोहनी के ऊपर हो और कंधे के नीचे हो, of course in the upper arm the BP apparatus has to come. अगर अपरेटस ये बहुत बड़ा या बहुत छोटा है आपके तो ये कफ अलग-अलग साइजेस के आते हैं, उस हिसाब से अपना कफ का साइज चूज करें खरीदते समय पे। जो ए आर टी वर्ड लिखा है ये है हमारी धमनी के लिए, आर्टरी के लिए। यहीं पर सेंसर लगा हुआ है और इसको आगे ही रखना है। ये ए आर टी पीछे गया तो बीपी अच्छे से मशीन नहीं नाप पाएगी, मशीन नहीं नाप पाएगी और आपकी वैल्यूज गड़बड़ आएंगी तो उससे आप समस्या में आएंगे। और मशीनें इतनी सिंपल बनाई हैं कि these are battery operated machines, they are so simple and cheap and एक बार रेस्टिंग कंडीशन में रख के थोड़ा सा शांत रह के बस बटन दबाएं एंड मोस्ट ऑफन ये जो blood pressure है विद इन थर्टी सेकेंड्स के अंदर आपको वैल्यू बता देता है।
इसमें अरिथमिया डिटेक्शन भी होता है। अगर दिल की धड़कन बिगड़ने लगे तो वो उसमें अलार्म भी दे देता है। तो arrhythmia detection is advance feature, वो थोड़ी महंगी मशीनों में आता है, बट नेवरदलेस अरिथमियाज को अवेयरनेस की ज़्यादा ज़रूरत 60 साल से ज़्यादा लोगों को होती है। 60 साल से कम लोगों में अगर बाय इटसेल्फ अरिथमिया के डिसऑर्डर्स नहीं है, दिल की धड़कन वैसे नहीं बिगड़ती है, तो एक रेगुलर blood pressure मशीन भी काफ़ी है उसके लिए। सो, ये मशीन ज़रूर घर पे रखिए। ये तीनों डिवाइस अगर आपके घर में हैं तो आप लोग जो अचानक से घबराहट होके जब इमरजेंसी में जाते हैं और उसके लिए कुछ इलाज लेते हैं, घर पे मेजरमेंट कर लेने से कई सारे ऐसे अनटूवर्ड इवेंट्स आप बचा सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को भेजिए and subscribe to my channel also. Thank you very much.